जय गुरुदेव। भूमि जोतकों सावधान। आजकल एक शोर है पंचायती राज का। साढ़े चार साल हो गए, अब तक तुम्हारा ध्यान इधर नहीं गया था। आज आवाज़ उठ रही है पंचायती राज, पंचायती राज। मैं पूछना चाहता हूँ, क्या चालीस सालों से गधों गधों को राज था? ये सब कुछ नहीं, केवल बटोरने का चक्कर। भूमि जोतकों तुम सावधान हो जाओ, अपना झंडा पकड़ लो। यह मेरा झंडा नहीं है, यह झंडा तुम्हारा है। अब तुम इसको पकड़ लो तो मैं भी इसके नीचे खड़ा हो जाऊँगा। मैं तो तुमको इसे पकड़वाना चाहता हूँ। मेरे पास तुम सबके लिए एक, एक योजना है। मेरे पास तुम सबके लिए योजना है। मुझे आपको ठगना नहीं, आपको धोखा देना नहीं देना, क्योंकि मेरे पास कोई जाति बच्चा तो है नहीं। एक बात ध्यान में रखना कि मुझे राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, एमपी, एमएलए नहीं बनना और ना तो मुझे कोई पैसों से खरीद सकता है। यह झंडा आपका राष्ट्रीय झंडा होगा। अभी लोगों ने समझा ही नहीं कि सत्ता कि सत्ता और सत्ता के अधिकार कहते किसे हैं। मैंने सन पच्चीस में कहा था कि अंग्रेज चले जाएँगे, स्वराज मिलेगा, क्योंकि यह एक महात्मा का संकल्प है। मैंने यह भी कहा था कि देश तो आज़ाद होगा, लेकिन राजे महाराजे, जमींदार, जागीरदार सब खत्म हो जाएँगे। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि कुछ भी आज शोर मच मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो कुछ भी आज शोर मचा हुआ है धोखेधड़ी का, जो कुछ भी छिपाया जा रहा है, तो कोई बात छिपेगी नहीं। आप झंडा पकड़ लो। एक एक बात आप अपने सामने, एक एक बात आप सबके सामने आएगी और सबका जवाब वर्तमान के जिम्मेदार लोगों को देना होगा। वे बच नहीं सकते। मैं चाहता हूँ कि आप जल्दी से जल्दी अपना झंडा पकड़ लो। किसी की रैली में मत जाओ। सत्ता आपके हाथों में दिलवा दूँ।
किसी की रैली में मत जाओ। सत्ता आपके हाथों में दिलवा दूं और आप लोगों का काम करवा दूं। बात बात अब आपको सोचने की है। इंसान जिसे गड्ढे में गिरा है। मैं अभी हाल में एक गांव के एक घर गया। वहां पर एक डिब्बा कोने में अलग रखा था। मैंने उन उस घर के आदमी से पूछा कि यह डिब्बा कैसा रखा है। उसने जो जवाब दिया, मुझे तो शर्म आती है, लेकिन आपको बताना भी जरूरी है। उसने कहा कि महाराज जी, इसमें मैं घर की औरत का पेशाब रखता हूँ। ये बिकता है, शराब बनाने वाले इसको ले जाते हैं। उसका कहना है उसका खमीरा बहुत तेज उठता है। ऐ इंसानों, क्या हो गया तुमको? बाबा जयगुरुदेव जी महाराज।